हेलो दोस्तो आप लोग का मेरे चैनल जी के हिंदी नॉलेज में स्वागत है आज के इस वीडियो में आप लोग को राश्ट्रे डिवस टॉपिक से बहुत ही इंपोर्टेंट कोश्चन्स कराने वाला हूँ अस्ट्रिय विग्यान दिवस मनाया आता है समझ गये दूसरा क्वेशन क्या है निम लिखित में से किस दिन परती वर्स खेल दिवस मनाया आता है तो कब खेल दिवस मनाया आता है तो इसका एंसर हो जाएगा option c 29 अगस्त को खेल दिवस मनाया था, यह question SSC 2015 में 29 में MPPSC 2015 में RRB 2018 में पूछा जा चुगा है, तो यह बहुत ही ज़्यादा important रहने वला है, क्योंकि यह क्या है, बार बार क्या होड़ा है, repeat होड़ा है question Question 3, निमलिखित में से कौन सा दिन, केम्प्यूटर साक्षर्ता दिवस के रूप में मनाया था है, तो इसका answer हो जाएका option number B 2 दिसंबर को केम्प्यूटर साक्षर्ता दिवस मनाया था है Question 4, निमलिखित में से कौन सा दिन, केंद्रिय उत्पाद सुल्क दिवस के रूप में मनाया जाता है तो इसका answer हो जाएका option number B 24 फरवरी को केंद्रिय उत्पाद सुल्क दिवस मनाया था है Question 5, हिंदी दिवस के रूप में मनाया था है कब तो इसका answer हो जाएगा option number B 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया था है Question 6, सिक्षक दिवस कब मनाया था है तो इसका answer हो जाएगा option number A 5 सितंबर को सिक्षक दिवस मनाया था है Question 7, किसान दिवस कब मनाया था है तो इसका एंसर हो जाएगा ओप्सन नमर D 23 दिसंबर को किसान दिवस मनायाता है Q8. चिकित्सा दिवस किस दिन मनायाता है तो इसका एंसर हो जाएगा ओप्सन नमर D 1 जुलाई को चिकित्सा दिवस मनायाता है Q9. 9 सेना दिवस किस दिन मनाया था? तो इसका एंसर हो जाएगा अप्सन नमर ए 4 दिसंबर को 9 सेना दिवस मनाया था Q10. राश्ट्रिय एकता दिवस के रूप में कौन सा दिन मनाया था? तो इसका एंसर हो जाएगा अप्सन नमर ए 31 अक्टूबर को राश्ट्रिय एकता दिवस की रूप में मनाया आता है Q11. राश्ट्रिय प्रदोगी की दिवस की रूप में कब मनाया आता है तो इसका एंसर हो जाएगा option नमर A 11 माई को राश्ट्रिय प्रदोगी की दिवस मनाया आता है कुश्चन नमर 12 अल्प संख्यक अधिकार दिवस कब मनाया आता है तो इसका एंसर हो जाएगा ओप्सन नमर B 18 दिसंबर को अल्प संख्यक अधिकार दिवस मनाया आता है ये कुश्चन SSC 2014 में पूछा जा चुका है कुश्चन नमर 13 भारतिय राश्ट्रिय विधि दिवस के रूप में कौन सा दिन मनाया आता है तो इसका एंसर होगा 26 नमर यानि कि B यहाँ पर टाइपिंग में इस्टेक हो यहाँ पर B होगा ठीक है और यहाँ D होगा तो इसका एंसर क्या हो जाएगा कि B हो जाएगा 26 नमर को राश्ट्रिय विधि दिवस मनाया आता है कुश्चन नमर 14 कौन सा दिन डाइवेटीज दिवस के रूप में मनाया आता है तो इसका एंसर हो जाएगा ओफ्सन नमर डी चाउदा नमर को डाइवेटीज दिवस के रूप में मनाया आता है और यह कुश्चन भी PSC 211 में पूछा जा चुका है कुश्चन नमर 15 साहीदी दिवस कब मनाया आता है तो इसका एंसर हो जाएगा ओफ्सन नमर C 30 जन्वडी को सहीदी दिवस मनाया आता है यह कुश्चन 2013 में पूछा जा चुका है अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देजिएगा